मुबाइल फोन आज के समय में सभी की जिरुद बन गए हैं ऐसे में कई माता पिता अपने बच्चों को बच्च पन से ही मुबाइल देखना सिखाते हैं फिर बच्चे भी घंटों मुबाइल बर नजरे गड़ाय रखते हैं इस वे ऐसे कई चोड़ चोड़ बच्चों की आँगों पर चस्मा भी लग गया है ऐसा ही थालेंड में रहने वाले एक माता पिता के साथ हुआ दरसल उनकी चार साल की बेटी को ज़्यादा स्मार्ट पॉन चलाना बहुत मेंगा पड़ा उनकी बेटी दो साल की थी तब से बहुत मोबाइल पॉन देख रही है एसे में जब वे चार साल की हुई तो उसकी आँखों में इस मोबाइल के कारण समस्या पैदा हो गई इस समस्या से निपटने के लिए सबसे पहले लड़की को चस्मा दिया गया लेकिन इस से कोई प्रग नहीं पड़ा क्योंकि लड़की को लेजी आईस नाम की बिमारी हो गई थी यह एक एसी बिमारी है जिसका इलाज चस्मा लगाने के बाद भी संबभ नहीं है इस बिमारी के कारण हमारा मस्ति आखों को दिखाई जाने वारी तस्वीरों को महसूस करने में एसमर्थ रहता है इनके पिता ने यह पूरी घटना फेस्बुक के मादम से सभी को बताई उन्होंने बताया कि पहले तो हमने सोचा था कि चस्मा लगाने के बाद बेटी की आगे ठीक हो जाएगी लेकिन बाद में हमें पता चला कि इस बिमारी का इलाज चस्मा नहीं बलकि इसके लिए सरजरी से गुजड़ना होगा साथ ही हमें पता चला कि हमारी बेटी की आँकों में ये समास से लंबे समय से मुबाइल फॉन यूज़ करने की वैसे आई है इसलिए हम सभी माता पिता को जागूर करना चाते हैं कि वे अपने बच्चों को अधी मुबाइल फॉन दिखाने की गल्दी नहीं करें अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगाओ तो इस वीडियो को लाइक जरू कर देना अगर इस चैनल पर पहली बार आयो तो इस चैनल को सस्क्राब भी जरू कर देना क्योंकि मैं इस तरह की नोलिपर वीडियो लाता रहता हूं